इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारती नयाय सुरक्षा सहीता की section 9 के बारे में जो कि बात करता है court of judicial magistrate के इससे पहले CRPC में इसके बारे में section 11 में बताया गया था जो भारती नयाय सुरक्षा सहीता है उसका section 8 हमने पहले पढ़ा था जो कि सैसन कोट के बारे में बात करता है कि हर सैसन डिविजन में एक सैसन कोट की स्थापना जरूर होनी चाहिए और स्टेट गॉवर्मेंट को इसका अधिकार दिया जाता है कि वो इस तरह के सैसन कोट बनाईगे इसी तरह से भारतिय नियाए सुरक्षा सहीता का सेक्शन 9 1st grade magistrate और 2nd grade magistrate के court की स्थापना के बात करता है यानि की 1st और 2nd class magistrate की court कहां कहां पर स्थापित किया जाएंगे यानि की बनाये जाएंगे और उन court में बैटने वाले जो officers होंगे उनको appoint कैसे किया जाएगा उनकी powers क्या होंगी उसके बारे में बात की गई है इसका clause 1 कहता है कि हर एक district जो कि metropolitan area नहीं है वहाँ पर 1st class magistrate और 2nd class magistrate के कितने court बनाये जाएंगे और किस जगा पर बनाये जाएंगे जहाँ पर भी state government को ऐसा लगता है कि किसी भी area में special मामलों से निपटने के लिए special code की जरूरत है तो high code से सला लेने के बाद इस तरह के special code class 1 और class 2 magistrate की code बनाये जाएंगे और वहाँ पर सिर्फ special तरह के मामलों की सुनवाई की जाएगी अब ये special तरह के मामले कौन से हो सकते है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि भारत में कई तरह के कानून exist करते हैं कई तरह के act बनाये गए है जैसे कि पॉक्सो act है जिसमें बच्चों से related crime को देखने की सुविधा दी जाती है इसी तरह से नार्को act हो गया है मकोका act हो गया या फिर SCST act से जुड़े मामले हो गए इस तरह के जो भी मामले होंगे जो कि special law के अंतरगत सुने जाने का provision बनाया गया है उस तरह के मामलों की जो सुनवाई होती है वो special तरह के court में ही करी जाती है तो उनके लिए special court बनाने जरूरी हो जाते है मामले होंगे खास तरह पर special court में ही सुने जाएंगे और इसका दूसरा point ये कहता है कि इन special court में जो presiding officer होंगे वो high court के द्वारा ही appoint किये जाएंगे उसको और कोई भी appoint नहीं कर सकेगा और point 3 कहता है कि अगर कभी भी high court को जरूरी लगता है तो किसी भी civil court के judge को class 1 judicial magistrate ये second class judicial magistrate appoint भी कर सकता है और जो उनको power दी जाएंगी वो उन power को पूरी तरह से इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो इस तरह से BNSS का जो section 9 है वो court of judicial magistrate की बात करती है जो कि इस तरह से है जैसा कि मैंने आपको बताया होब कि ये वीडियो आपको informative लगी होकी वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना बिलकुल मत बोलिएगा